बड़ी कबर आपको बता दें इरान ने का है कि वो किर्मान में हुए आतन की हमले का जवाब जल्दी देगा इरान ने इस हमले के लिए इसरेल और अमेरिका को दोश्टी ठेराया है इस हमले की जम्मेदारी आयस आयस ने लिए है किर्मान में आत्मगाती धमाके हुए थे जिसमें मरने वालों की तादाद एक यान में पहुँच चुकी है इरान ने कहा कि वो इस हमले के लिए जम्रदार ताक्तों को छोड़ेगा नहीं तो आपको बता दें कि किस तरीके से किर्मान की ओर से ये पूरा बयान सामनाया अब इरान ने अब तक जो भी धमकी दी उसे इसरेल और अमेरिका बहुत ज़्यादा परेशान है यमन का मिलीशिया हूती अब इरान की इसी इरादे को पूरा करना चाहता है पूती में द्रोहियों ने अमेरिका से कह दिया है कि अगला हमला बहुत खतरनाक होगा वह अमेरिका कैसे बचेगा इसके लिए वो भारत के कमांडो ओपरेशन से बहुत कुछ सीख सकता है यह वो वीडियो है जिसे देखकर बाइडन हिम्मत जोटा सकते हैं यह वो वीडियो है जो अमेरिका का डर खत्म कर सकता है यह वो वीडियो है जिसे देखकर भारत पूरी दुनिया के सामने मिसाल बन गया है यह वो वीडियो है जिसे देखकर अमेरिका के मशूर सील कमांडो भारत के मार्कोस कमांडो से सीख सकते हैं देखिए कैसे भारतिय नेवी के कमांडो एक अगवा हुए जहाज की तरफ बढ़े कमांडो जहाज पर सबार होते हैं और चारों तरफ फैल जाते हैं एक-एक कोने की तलाशी लिजाती है जहाज पर कपज़ा करने वालों को ललकारा जाता है और फिर ऑपरेशन जीत लिया जाता है पूरी खबर ये है कि भारती नौसेना के मारकोस कमांडो ने सिर्फ दो घंटे के अंदर एक कारगो जहाज को मुसीबत से बचा लिया मारकोस यानी मरीन कमांडो इस फोर्स ने सोमालिया के समुद्री लुटेरों में दहशत पैदा करती भारत के इस कमांडो टीम ने ऐसा ओपरेशन चलाया कि समुद्री लुटेरे भाग खड़े हुए और कारगो जहाज पर बंधक बनाये गए 21 लोग छोड़ा लिये गए इस कमांडो ओपरेशन में भारती नौसेना ने उत्तरी अरब सागर में लाइबेरिया के जंडे वाले मर्चंट शिप एमवी लीला शिप को बचा कर दिखाया है इस कमांडो ऐक्षन में इंडियन नेवी के स्पेशल समुद्री कमांडो फोस मार्कोस पूरी दुनिया को बता रही है कि समंदर में दुश्मनों से कैसे लड़ा जाता है ये जान की बाजी लगाने जैसा है दुश्मन की गोलियों का सामना करने जैसा है भारत ने इस जहाज को बचाने के लिए पूरी ताकत लगा दी लाइबेरिया के जंडे वाले मर्चंट शिप M.V. लीला शिप को बचाने के लिए सिर्फ मार्कोस कमांडो ही तैनात नहीं किये गए इसमें P.8I.2 ही विमान भी शामिल रहा इसमें अमेरिका से ही खरीदा गया M.Q.9B प्रेडेटर ड्रोन भी शामिल हुआ ओपरेशन से पहले ओपरेशन के दौरान जहाज पर बराबर नजर रखी गए और फिर जब भारत के मार्कोस कमांडों ने M.V. लीला जहाज पर चढ़ाई की तो जीत भारत की हो जो इस जहाज के आसपास कहीं मतलब पांच छे धाउज और फिशिंग बोर्ट्स होगे रहे थे तो उनका भी डिटेल्स होगे रर्कॉर्ट किया गया तो इस से उनका कॉंपिजन्स था कि पारेट अटक हो है और कोई जान करी नहीं था कि पारेट्स ओन बोर्ड है नहीं है इसके पारे में ज़्यादा इन्फोमिशन नहीं था क्यूंकि क्रू स्रेडल के अंधर थे और उनको भी ज़्यादा इन्फोमिशन नहीं था तो इतने में हमने डिसेड़ किया कि सवाल है कि ऐसी हिम्मत अमेरिका क्यों नहीं दिखा पाया जो इस सुवक्त लाल सागर में मौजूद होने के बावजूद यमन के हूथी विद्रोहिवें से घबराया हुआ है क्या अमेरिका के सील कमांडो भारत के मार्कोस कमांडो से कमजूर है क्योंकि यहां तो मार्कोस कमांडो ने दो घंटे में ऑपरेशन करके दिखाया है भारत ने हर टेक्नलोजी और मिलिटरी पावर का इस्तिमाल करके समुद्री लोटेरों को डरा दिया, भगा दिया अमेरिका तो खुद को सुपर पावर कहता है, आखिर उसका केरिया, हूथी विद्रोहियों को देखकर लाल सागर से क्यों भाग गया जब घाजा में इस्रेयल की बंबारी चल रही है, जब लेबनान बॉर्डर पर इस्रेयल और हिजबुल्ला की टकर हो रही है, तब हिंद महासागर के एक पश्चिमी कोने में इस सुक्त तूफान मचा हुआ है हालात बहुत ज़्यादा खराब है, और अब यहां युद्ध का ऐसा खत्रा है कि सवाल खड़े होने लगे है कि क्या अमेरिका यमन के हूथी विद्रोहियों से डर गया है, ये सवाल इसलिए क्योंकि उसके फैसले तो यही साबित करते है इस वक्त अमेरिका को एश्या के तीन इलाकों में चैलेंज बिन रहा है इसलिए अमेरिका ने अपनी नौसेना लाल सागर में तैनात की होई है यमन के हूथी विद्रोहियों ने कह दिया है कि जो भी लाल सागर में अमेरिका के साथ आएगा उस पर हमला जरूर होगा हूथी विद्रोहियों के टार्गेट दो है, पहला है इसरेल और दूसरा है अमेरिका हूथी विद्रोहियों ने इसरेयल के शिप को टार्गेट करना शुरू कर दिया है वो अमेरिका को भी अपना दुश्मन नंबर दू मानता है अमलियत इस्तिहदाफ लिसफीनत सी इम ए सी जी इम तेज कानत मुट्जिहा इला मुवानि फलस्तीन मुछतला इन्न अमलियत इस्तिहदाफ जाएत बाद रफ़ तागम स्सफीनत इस्तिजाबत लिनिदाएत गुआत लगवात बहरीयत लिमनिया बिमा फी दालिक र्रसाइल तहदीरियत नारिया हूथी विद्रोही लगातार इस्रेयल पर हमला कर रहे है वो क्रूज मिसाइल भी फायर कर रहे है बैलिस्टिक मिसाइल से भी इस्रेयल के दक्षणे इलाके पर अटेक कर रहे है साथ में इस्रेयल और अमेरिका को लगातार धमकिया दे रहे है यमन के हूथी विद्रोहीों ने 15 देशों को ललका रहा है यानि हूथी विद्रोहियों ने 15 देशों से युद्ध लड़ने की तैयारी कर ली है इसमें अमेरिका और इस्रेल के अलावा और सिंगापूर भी ये अमेरिका को जबाब है जिसने लाल सागर को हूथी प्रूफ बनाने के लिए ऑपरेशन प्रोस्पेरिटी गार्डियन की शुर्बात की है लितफख मना프फ मरूर ऊबुर बर्यी की उतार सिंगा अमेरिका ने जब से इस मल्टीनेशनल फोर्स को बनाने की पहल की है वो हूथी विद्रोहियों के टार्गेट पर आ गया है और हैरत है कि अब तक वो उनको डराने में नाकाम रहा है हूथी विद्रोहियों ने कह दिया है कि वो अब इन देशों के जहाजों को टार्गेट बना सकता है और ऐसा वो लाल सागर में करेगा, ऐसा वो आदेन की खाड़ी में करेगा ये वो देश हैं जो अमेरिका के उस गडबंधन का हिस्सा बन चुके हैं जो लाल सागर में हूथी वे द्रोहियों के हमले को नाकाम करना चाहते हैं और इसके लिए ये गडबंधन यमन पर हमला करने की भी धमकी दे रहा है दरसल अमेरिका को डर है कि लाल सागर में उसके जहाज डुबू दिये जाएंगे अमेरिका को डर है कि यमन के हूथी विद्रोहियों से उसका युद्ध शुरू हो चुका है अमेरिका को डर है कि अगर हूथी ने एंटी शिप मिसाइल मारी तो उसका कैरियर डूप जाएगा हूथी विद्रोहियों से इस्रेल के बाद अब अमेरिका को भी खत्रा बढ़ गया है हूथी विद्रोही दिखा चुके हैं कि वो जहाज पर कैसे कबजा करते हैं वो कैसे इस्रेल से जोड़े जहाजों को टार्गेट कर रहे हैं ये हेलिकॉप्टर वाला ओपरेशन इसका सबूत है इस हेलिकॉप्टर के पिछले रैंप वाले दर्बाजे पर दो जंडे लगे हैं एक है यमन का जंडा और उसके नीचे है फिलिस्तीन का फ्लाग ये लाल सागर है दुनिया इसे रेड सी के नाम से जानती है देखिए रेड सी में क्या हुआ हेलिकॉप्टर किसी तरह जहाज की रफ्तार से रफ्तार मिला कर आगे बढ़ता है और इस शिप पर उस जगे पहुंचता है जहां ये जहाज पर उतर जाए लेकिन अचानक इस हेलिकॉप्टर से कमांडो निकलने शुरू हो जाते हैं जहाज पर हमला होता है और ये कमांडो जहाज पर कबजा करना शुरू कर देते हैं एक के 47 और बाकी हथ्यारों से लैस ये कमांडो जहाज पर आगे बढ़ते हैं हेलिकॉप्टर फॉरन जहाद से ओड़ जाता है, क्या हो रहा है, किसी को नहीं मालए, ये कमांडो जल्दी से जहाद के ब्रिज की तरफ बढ़ते हैं, ब्रिज यानि वो जगए, जहाद से पानी के जहाद को कंट्रोल किया जाता है, शिप के स्टाफ की तरफ राइफल तानी, ये सभी हमलावर जहाद के ब्रिज में दाखिल होते हैं, और फिर पूम मेंबर हैंडसप करके हमलावरों के स्कीम के आगे सरेंडर कर देते हैं, शिप के ब्रिज पर कंटरोल करने के बाद इन हमला वरों का कब्जा वाकी जहास पर होने लगता है ऐसे हमलों को रोकने में अमरेका और यॉरॉप के देश नाकाम साबित होई अमेरिका सुपर्पाउब होने के बाँर जूर्ध हूथी विद्रोहियों का सामना नहीं कर्पारा Hence यमन के हूथी विद्रोह जब किसी जहाज पर कबजा करते हैं या उस पर हमला करते हैं तो उसे चारों तरफ से उनकी स्पीड बूर्ट घेट लेती हैं और फिर जहाज उनके कंट्रोल में आ जाता है ऐसे में भारत के कमांडो आपरेशन को देखकर अमेरिका सीख सकता है भारत ने बता दिया है कि जहाज पर कबजा हों तो कैसे लड़ा जाता है लेकिन अमेरिका ये हिम्मत हूथी विद्रोईयों के खिलाफ दिखाने में अब तक नाकाम रहा है और इसका खामियाजा अब इस्रेयल ही नहीं पूराई जोरफ भगत रहा है यमन के हूथी विद्रोई जो घाजा पर इस्रेयल की बंबारी रुपाने के लिए इस्रेयल के जहाजों या उसके लिए माल ले जा रहे कार्गो शिप को टार्गेट कर रहे हैं और अब उन्हों ने कई कम्पनियों को माल की आबाजाही रोखने पर भी मजभूर किया है इसी वज़े से अब कार्गो जहाज अदन की खाड़े और लाल सागर के करीब भी नहीं आना चाहते हैं यहीं से एशिया की तरफ से यूर्प को रास्ता जाता है दुनिया की सबसे हम शिपिंग ले जहाजों को अफ्रीका का चक्कर लगाकर यूर्प पहुंचना होगा अगर इस्राइल जाना है तो रास्ता 10,000 किलो मीटर तक जादा हो जाएगा तीन से पांच दिन का सफर और लंबा हो जाएगा ज्यादा फासला यानि ज्यादा लाकर ज्यादा वर्थ और कारोबार पूरी तरफ चौपर यही है यमन के हूथी वे द्रोहियों का ठार्केट क्योंकि वो घाजा में बंबारी का बतला इस्रैल के जहाजों को बना कर करना चाहते हैं और ऐसा उन्होंने करना शुरू भी कर बिलिया है ऐसेमें भारतीय नौसैना का वीडियो अमेरिका के लिए एक सबख है यह वीडियो देखकर बाइडन चाहें तो अपनी नेवी को आडर दे सकते हैं यह वीडियो देखकर अमेरिका अपना डर खत्म कर सकता है ये वीडियो देखकर अमेरिका के मशूर सीय कमांडो भारत के मार्कोस कमांडो से उप्रेशन करना सीख सकते हैं भारत के मार्कोस कमांडो देश के शक्तिशाली कमांडो फोर्स में सीख सकते हैं 1987 में बने मार्कोस बहुत ही तेजी से उप्रेशन करते हैं इन्हें अमेरिका के नेवी सील्स की तर्फ पर ही तयार किया गया था लेकिन हैरत की बात ये है कि आज ये ऐसे ऐसे ओपरेशन को अंजाम दे रहे हैं जो खुद अमेरिका लॉंच करने से घबराने लगा है दरसल इस सुवक्त लाल सागर में बहुत आग है इस सुवक्त लाल सागर के आज पास बहुत गुस्सा है इस सुवक्त लाल सागर में वार जोन भड़कनी की कदार पर अगले 48 घंटों के अंदर लाल सागर शमर और इस्रैल के बीच इतनी चिंगारी नजर आ रही है कि पूरा पश्यमेशिया घाजा के बाद दूसरे युद म डूप सकता है घाजा में चल रही जंग के बाद दुनिया में कारोबार के लिहाज से हालात कितने गंभीर हो चुके हैं इसका खत्रा सब महसूस करने लगे हैं इस्रैल ने दुनिया के प्लेशर के सामने जुकने से मना कर दिया है लिहाजा अब हूथी विद्रोही जिनकी इरान से बेहत करीबी है उन्होंने इस्रैल के शिप को टार्गेट करने का फैसला किया है वो जानते हैं कि उनके करीब से गुजरती शिपिन ले दुनिया की लाइफ लाइन है और यहाँ पर हमला करने का मतलब इस्रैल और अमेरिका के गले पर हमला करने जैसा है हूथी, seizure of the motor vessel galaxy leader in the Red Sea is a flagrant violation of international law. We demand the immediate release of the ship and its crew and we will consult with our allies and UN partners as appropriate on next steps. वार्गिराएं तब से कहा जा रहा है कि खून खून हुआ लाल सागर नए वार्जोन में अब मचने वाला है महाबबंडर